Are you someone who is facing problem in vocabulary development? क्या शब्द आपको याद नहीं रहते, या अगर शब्द याद हो जाते हैं तो शब्दों के प्रयोग में दिक्कत आती है? We fall short of words. कई बार हमें यह कहना पड़ता है कि भाई शब्दों पे मत जाओ, भावनाओं को समझो, बिकॉज कई बार वो शब्द हमारे दिमाग में आते ही नहीं जो हमारी भावनाओं को सामने वाले तक ट्रांसपोर्ट कर सकें। सो, अगर इस तरह की गरीबी है आपके अंदर, then you are at the right place. My name is Satyendra Tiwari and in this particular session I am going to talk about different aspects of vocabulary development and vocab uses. इस पर्टिकुलर सेशन में हम चर्चा करेंगे कि किस तरीके से हम शब्दों को लंबे समय तक याद रख सकें, वो भी बिना रटे हुए, बिकॉज ये एक एस्पेक्ट है वोकैब का, हाउ टू रिमेंबर वर्ड्स। और जो दूसरा एस्पेक्ट है वो है यूसेस का, like how to choose correct word in a particular context. If you are someone who's preparing for different competitive exams, then you face questions like fillers, cloze test, जहां पे होते हैं हमारे पास ब्लैंक प्लेसेस और उन ब्लैंक प्लेसेस के लिए हमारे पास होते हैं ऑप्शंस। और कई बार उन चार ऑप्शंस में शायद आप दो ऑप्शंस को एलिमिनेट कर लें, but still you are confused with those two left words. कई बार ऐसे भी होते हैं कि शायद तीन शब्द आपको सिनोनिमस लगे, कई बार चारों आपको लगते हैं कि तो पर्यायवाची हैं। तो वहां पे तो चूज हमें एक करना है और वो आप तभी कर पाओगे जब आपको सिनोनिमस वर्ड्स में डिफरेंस का पता हो। तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम अपने वोकैब के चैलेंजेस की भी बात करेंगे और वोकैब को लर्न करने के जो मेथड्स हैं उनकी भी चर्चा करेंगे, जो बहुत ही फुल प्रूफ मेथड है। इससे सिर्फ आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन नहीं, but in general, because wherever we are we are working, जिनके साथ भी हम काम कर रहे हैं, at the at the end of the day we have to deal with the people only. और वहां पे हमें लोगों से बात करनी होती है और बातों में शब्दों की गरीबी नहीं आनी चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं इस यात्रा को। सो, जैसे मैंने कहा कि दो एस्पेक्ट हमारे पास वोकैब में लेके हम बहुत परेशान होते हैं। जो दो हमारे चैलेंजेस हैं वो सबसे पहला है how to remember words, how to remember and how to use. अब रिमेंबर पे मैं थोड़ी सी बात कर लूं। हमारे बहुत सारे जो स्टूडेंट्स होते हैं वो इंग्लिश शब्दों की हिंदी मीनिंग याद रख करने की कोशिश करते हैं। ये सबसे पहला वो काम है जिसको आपको तत्काल प्रभाव से विद इमीडिएट इफेक्ट बंद करना है। अगर आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम लिख रहे हैं जहां पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, एमसीक्यूज हैं, आपको पता है उन चार ऑप्शंस या पांच ऑप्शंस में से एक ऑप्शन आपको चूज करना है। Nobody is going to ask you Hindi meaning of those words. क्या किसी भी एग्जाम में कोई आपसे हिंदी मीनिंग पूछता है क्या? नहीं पूछता। तो जो पूछा नहीं जा रहा वो आप याद कर रहे हैं। दूसरी समस्या यह है कि you are not a child, you know, जिसको एक शब्द का एक हिंदी मीनिंग बता दिया कि डे का मतलब दिन होता है, नाइट के मतलब रात होती है, किंग का मतलब राजा, क्वीन का मतलब रानी। The kind of words you are going to face in these exams, बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनका मतलब एक शब्द में नहीं बताया जा सकता। बट आप किसी भी सोर्स से अगर उन शब्दों के मीनिंग को पढ़ रहे हैं, चाहे वो कोई बुक है, कोई ऐप है, कहीं से भी, if you are reading Hindi meaning, तो वहां पे इतनी संभावना नहीं होती कि वो उसको वो बहुत ज्यादा एक्सप्लेन करें। कई बार वो मीनिंग एक या दो वर्ड में बता रहे हैं।
तो वो आपके लिए और ज्यादा परेशानी का सबब बनता है, बिकॉज अब इस लेवल पे आपको क्लैरिटी चाहिए और इस बात की क्लैरिटी बिल्कुल स्टार्टिंग में ही आपको होनी चाहिए कि इंग्लिश में कभी भी दो शब्द जो हैं वो सेम नहीं होते, वो सिमिलर हो सकते हैं। अगर एक नया शब्द है तो इसका मतलब कि उसकी मीनिंग में कुछ ना कुछ फर्क जरूर है। और हम में से ज्यादातर लोग क्या करते हैं, शब्द पढ़ा, उसकी हिंदी मीनिंग पढ़ी, उसके चार सिनोनिम पढ़े, चार एंटोनिम पढ़े। ये स्कूल का एग्जाम नहीं है that somebody is asking कि write down four synonym of this word. यहां पे तो चार में से एक हमें चूज करना है। तो ये हमारी दूसरी गलती है कि हम वो क्या पढ़ किस तरीके से रहे हैं। एक हिंदी मीनिंग रटना बंद करिए, nobody is going to ask you that. And second one, do not mug up the list of synonym. Your job is to figure out that what is the difference between these synonymous words. Because अगर चार ब्लैंक प्लेसेस में चारों शब्द आपको सिमिलर दे दिए जाएं, जैसे मैं अगर बात करूं, शब्द है आपके पास अग्रीमेंट, बहुत ही बेसिक वर्ड, फिर एक शब्द आ गया कंसेंट, फिर एक शब्द आ गया accede, A double C E D E, और एक शब्द आ गया कॉन्सोनेंस। अभी सभी शब्दों का मतलब कहीं ना कहीं बात से अग्री करना या एडमिट करना यही होता है, बट इन शब्दों में फर्क है, डिफरेंस है। President has given his assent to this new bill. राष्ट्रपति अगर एक नए बिल को अपनी सहमति देंगे तो वहां सहमति के लिए A double S E N T assent का इस्तेमाल हो रहा है। पेरेंटल कंसेंट लेके आओ अगर ट्रिप पे जाना है तो, तो यानी पेरेंट्स अग्रीमेंट देंगे, सहमति जताएंगे कि हाँ आप मेरे बच्चे को ट्रिप पे लेके जा सकते हैं, स्कूल वाले कंसेंट लेटर पे साइन कराते हैं, या आप हॉस्पिटल जाते हो तो वहां कंसेंट लेटर पे, सहमति पत्र पे साइन करना पड़ता है। आप कोई एडवेंचरस स्पोर्ट खेलने जाओ वहां कंसेंट लेटर पे साइन करना पड़ता है कि भाई अगर इस यात्रा में कहीं आप निपट लिए, बंजी जंपिंग कर रहे हैं, स्काई डाइविंग कर रहे हैं, तो वो सामने वाले लोग जिम्मेदार नहीं होंगे, सहमति वहां भी है। तो वहां कॉन्टेक्स्ट क्या है, कंसेंट आप इस्तेमाल कर रहे हैं जब आप अग्री टू परमिट कर रहे हो, यानी किसी को परमिट करने के लिए अपनी सहमति जता रहे हैं। असेंट है official agreement, president has given his assent. जब एक संवैधानिक पद पे बैठा व्यक्ति किसी चीज के लिए अपनी सहमति देगा तो वहां पे असेंट आएगा। वहीं एक्सीड का इस्तेमाल ए डबल सी डी हम तब करते हैं जब सामने वाला कोई आपसे कुछ रिक्वेस्ट या डिमांड करे और आप उससे अपनी सहमति जताएं। I didn't accede to request, right? या the जज did not accede to the request of the criminal. अब क्रिमिनल गुहार लगा रहा था जो कन्विक्टेड था कि मेरी सजा कम कर दी जाए, जज साहब डिड नॉट एक्सीड, उन्होंने सहमति नहीं जताई। इस लेवल की वोकैब की समझ हमें चाहिए कि अगर ये एक्सीड और कंसेंट और असेंट और भी बहुत सारे वर्ड्स हो सकते हैं, अगर ये किसी क्वेश्चन में मिल जाए और ये मासूम बालक या बालिका इसने इसका मीनिंग रटा हुआ है, इसका मतलब होता है सहमति, बस हो गया हमारा काम तमाम वहां पे। तो हम एप्टीट्यूड टेस्ट देने जा रहे हैं, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम एप्टीट्यूड टेस्ट लेता है, वो आपकी मानसिक योग्यता की परीक्षा लेता है। और सबसे पहली <laughs> योग्यता यही है कि आप कम से कम एग्जाम क्या पूछ रहा है वो तो लॉजिकली सोच पाओ।
तो वोकैब में, वोकैब को सीखने की प्रक्रिया में हम जो दो कदम उठाते हैं, पर्यायवाची और सिनोनिम एंटोनिम की लिस्ट रटना, that is not going to help you much. And the second thing is what? Stop mugging up Hindi meaning. सब अब करना क्या है, ये तो मैंने दो बोला जो नहीं करना है। करना क्या है हमें, जो हमारी स्टैंडर्ड डिक्शनरीज हैं, चाहे वो Cambridge dictionary, Oxford dictionary, Merriam Webster, Collins, you know, जो स्टैंडर्ड डिक्शनरीज हैं, इनके सर्च बॉक्स में जाकर के उस शब्द को आप डालें जिसका मतलब आपको नहीं पता। And whatever is written related to that particular word, you should read each and everything out there. किन किन बातों का ध्यान रखना है? Grammatical profile, that what is the grammatical profile of that word. वो नाउन है, वर्ब है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, क्या है। कई बार एक ही शब्द अलग अलग ग्रामेटिकल प्रोफाइल्स में अलग अलग मतलब रखता है। कई बार बहुत सारे इसमें रंग आपको देखने को मिलेंगे। कई बार हो सकता है कि एक शब्द का एक मतलब आपको बचपन से पता है। एक एग्जाम्पल दे देता हूं यहीं पे, जैसे शब्द हमारे पास founder, F O U N D E R, founder का मतलब संस्थापक। Each one of you knows this, सभी को पता है ये। But founder is also a verb. Founder का इस्तेमाल वर्ब के तौर पे भी होता है और वर्ब के तौर पे इसका मतलब होता है कि आप अपने प्रयास में असफल हो गए, if you got failed in whatever you are doing, या सपोज uh, किसी बोट में पानी भरने की वजह से वो बोट डूब गई, सो वहां पे भी इस फाउंडर का इस्तेमाल होता है, क्योंकि बोट का डूबना भी बोट की असफलता है एक तरह से। अब हम अपने आप से पूछें कि हम में से कितने लोगों को फाउंडर वर्ब भी होता है ये पता था, और वर्ब के तौर पे ये मतलब पता था। Mahamana Madan Mohan Malviya is the founder of Banaras Hindu University, ये तो सभी को पता है, फाउंडर संस्थापक होता है। अब जैसे एक और बहुत ही आसान सा शब्द हमारे पास है, लैट लॉन्ग्स आप सब पढ़ते हैं, लैटिट्यूड, अक्षांश रेखाएं। अभी लैटिट्यूड अक्षांश रेखाएं पता सभी को है, बट लैटिट्यूड का एक और मतलब यह होता है कि किसी इंसान को कंप्लीट फ्रीडम देना, पूरी तरह से स्वतंत्रता देना कि वो जो चाहे वो चूज कर सके, सेलेक्ट कर सके, अपने जीवन से संबंधित डिसीजन खुद ले सके। अगर आपने ये छूट उसको दी है तो वहां भी हम लैटिट्यूड का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या हमें पता था ये? तो ये क्यों नहीं पता होगा? देखो दोनों शब्द मैंने ऐसे उठाए जो हम बचपन से सुन रहे हैं, इट्स नॉट न्यू. या एक बहुत प्यारा सा शब्द आप अक्विट पढ़ते हो ग्रामर में भी, प्रोनाउन के चैप्टर में, कि अक्विट के साथ हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगाते हैं। बट अक्विट का मतलब होता है किसी को बरी कर देना, जिसके ऊपर आरोप लगा है आपने उसे आरोप मुक्त कर दिया। ये मतलब हम में से सभी को पता है, कोर्ट ने किसी को अक्विट कर दिया, A C Q U I T. But acquit के साथ जब आप रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगाते हैं, जैसे medical professionals acquitted themselves in the trying times of COVID nineteen, तो अभी यहां पे हमने जब रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगाया तो अक्विट का मतलब क्या है? अक्विट का मतलब है to discharge your duties in a proper manner, यानी आपसे जिस तरह की उम्मीद है, अपेक्षा की जाए कि भाई आपका कंडक्ट, आपका बिहेवियर ऐसा होना चाहिए क्योंकि आप एक खास पद पे हैं और आपका कंडक्ट बिल्कुल वैसे ही हो, उसे हम क्या कहेंगे? That will be called acquit. वहां पे अक्विट का इस्तेमाल होगा। To behave in a certain manner, in a certain fashion that is expected of you. If you are behaving in that fashion, वहां पे हम अक्विट का इस्तेमाल करेंगे। तो बहुत तरह के इस तरह के रंग हैं शब्दों के, लेकिन क्योंकि हमने हिंदी मीनिंग, रेडीमेड खाना खाना है, कोई बुक उठा ली, कोई ऐप उठा लिया। We are one of the privileged generations, we have all these dictionaries हाथ में आपके, जाके खरीदना नहीं आपको कहीं मार्केट से, मोबाइल है आपके पास। और वैसे भी आप जब गूगल पे कोई भी वर्ड डालते हैं गूगल के सर्च बॉक्स में, तो जो second, third, fourth, fifth suggestions होते हैं वो इन्हीं जो आपकी डिक्शनरीज हैं उन्हीं की वेबसाइट्स होती हैं। तो सिर्फ गूगल वाला ज्ञान के बजाय ना उन डिक्शनरीज में चले जाया करो आप, और एक वर्ड को अगर आप दो से तीन डिक्शनरीज में डाल के देखते हो तो ज्यादा बेहतर समझ पैदा होती है। तो पहला काम हमें ग्रामेटिकल प्रोफाइल देखनी है, फिर उस शब्द के कितने मीनिंग्स होते हैं, because one word may have multiple meanings. Let me give you an example. A very basic word is bar, B A R. अभी जब हम बार एसोसिएशन बोलते हैं तो वो वकीलों का संगठन हो जाता है। Bar is a place where liquor sells, जहां शराब बिकती है वो भी बार है। अगर मैं आपको कहूं कि you have raised the bar of the performance, तो यहां बार का मतलब है स्टैंडर्ड, भाई तुमने परफॉर्मेंस के स्टैंडर्ड को ऊंचा कर दिया है। You are barred from the services because you didn't pay your dues, क्योंकि तुमने अपना बिल जमा नहीं किया, ड्यूज पे नहीं किया, इसलिए तुम्हारी सर्विसेज रोक दी गई हैं। यहां ये बार वर्ब के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है। फिर आप बात करते हैं टीएमटी बार्स की, सरिया, वो भी बार है। This is also a bar, जैसे चॉकलेट बार होती है, ये पेन बार है, तो छोटी स्टिक के लिए भी आप बार का इस्तेमाल कर सकते हैं। This one word have multiple meanings, many meanings actually. और इसी को हम होमोनीम कहते हैं, जिसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस बैंक और मैनेजमेंट के पेपर्स में हमेशा आते रहे हैं। और सीजीएल का जब सिलेबस चेंज हुआ, आप लास्ट ईयर सितंबर में जो नया नोटिफिकेशन आया था सिलेबस का, जाके उसमें देखें तो सिनोनिम एंटोनिम के साथ साथ उन्होंने होमोनीम भी लिखा है। और होमोनीम के ऊपर चार, पांच, छह अलग अलग तरीकों से वोकैब बेस्ड क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, जो मैं हमेशा से अपने वोकैब स्पेशल बैचेस में या बैंक स्पेशल बैचेस के अंदर कराता रहा हूं इसी Careerwillapp पे। तो अभी वो भी नया एडिशन है एसएससी में। तो ये बहुत प्यारी सी चीज है कि भाई वो देखना ये चाहेंगे कि जो सामने इंसान सिलेक्शन के बाद एक ऑफिसर बनने वाला है उसको एक शब्द के कितने अलग अलग तरह के मतलब पता है। तो ये सारा काम आप तभी कर पाओगे जब उस डिक्शनरी को पढ़ने का तरीका हमारा ठीक होगा। तो मैंने वही कहा कि whatever literature is available related to that particular word in the dictionary, read out each and everything. उसमें एटिमोलॉजी का जिक्र है कि शब्द बना कैसे, क्या रूट इस्तेमाल हो रहा है, क्या प्रीफिक्स इस्तेमाल हो रहा है, क्या सफिक्स इस्तेमाल हो रहा है, वो सब भी देखें। Sentence formation is there, because जैसे मैंने आपसे कहा अभी बिल्कुल स्टार्टिंग में कि nobody is going to ask you the definition, meaning of these words in any of these exams. हर जगह पे यूसेज चेक कर रहा है जो एग्जामिनर है कि आपको शब्द के प्रयोग की कितनी अच्छी समझ है। और अब तो पूरा का पूरा पेपर हमारा यूसेज बेस्ड धीरे धीरे शिफ्ट हो रहा है, क्योंकि यूसेज बेस्ड पेपर पहले हमारे मैनेजमेंट एग्जाम्स जैसे कैट है, जैट, आईएफटी, उन तरह के एग्जाम्स में थे। फिर वहीं से हमारे एसबीआई और आईबीपीएस वाले इंस्पिरेशन लेते हैं, इसीलिए बैंक का पेपर एसएससी से डिफिकल्टी में ऊपर माना जाता है। उससे ऊपर बैंक से ऊपर कैट, जेट, आईएफटी जैसे एग्जाम्स हैं जो आपके लीडिंग मैनेजमेंट एग्जाम्स हैं। और एसएससी भी उसी तरफ धीरे धीरे कदम बढ़ा रहा है, इंस्पिरेशन ले रहा है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम किए, 200 से 45 किए, लेकिन अभी भी सारे सब्जेक्ट्स में सबसे ज्यादा वेटेज मेंस के अंदर आपका किसका है, इंग्लिश का है। बिकॉज मैं फिर वही बात कहूंगा कि ऑफिसर बनने के बाद एक बार जब आप वर्क प्लेस पे पहुंच जाते हैं, इट्स ऑल अबाउट कम्युनिकेशन। वो रिटन कम्युनिकेशन भी है, ओरल कम्युनिकेशन भी है। तो वहां पे इंग्लिश पे आपकी कमांड बहुत अच्छी होनी चाहिए, in sentence structure, in choice of words, understanding of those words, कि what is the context of this word. जैसे मैंने अभी बताया कि सहमति के लिए चार पांच शब्द हैं बट सभी के कॉन्टेक्स्ट अलग हैं। ऐसे ही एक ही मीनिंग के वर्ड्स में कॉनोटेशन अलग होती है। बहुत ही बेसिक सा एग्जाम्पल, मेट्रोज में ओल्ड पीपल की जगह पे सीनियर सिटीजन लिखा हुआ क्यों मिलता है अब आपको पब्लिक प्लेसेस पे? क्यों आपको डिसेबल्ड की जगह पे डिफरेंटली एबल्ड लिखा हुआ मिलता है? यहां कॉनोटेशन का फर्क है। किसी को ओल्ड कह देना is negative connotation, but if you are saying senior citizen, now the word has positive connotation. And what is the attitude of that word? And if you are saying like elderly people, elderly is what? That is neutral connoting word. ये न्यूट्रल कॉनोटेशन का वर्ड। तो अब हम तो ये कह सकते हैं कि सबका मतलब उम्र दराज, जिनकी उम्र ज्यादा हो, बात बिल्कुल ठीक है आपकी, but if there are three words और ये तीन वर्ड आपको किसी क्लोज टेस्ट या फिलर में मिल जाए, and if you don't have this understanding of connotation, आप सही शब्द का चुनाव नहीं कर पाएंगे। तो ये सारे हमारे वोकैब की लर्निंग के फ्लॉज हैं, ये मिसिंग लिंक्स हैं जिनकी वजह से वो जो हर नए साल में ये शुरुआत होती है ना कि नया साल शुरू हुआ है, एक नई कॉपी बनाओ, you know, write down 10 words every day, by the end of 1 month you will have 300 words, by the end of 1 year you will have 3600 words. But वो नया नया जो हमने व्रत लिया वो 5 जनवरी के आगे जाता नहीं, 4-5 दिन के बाद क्यों नहीं जा पाया? सोचा कभी आपने? अभी तो सब अडल्ट हैं, कॉलेज में पढ़ रहे होंगे या कॉलेज पास आउट कर लिया होगा, और ये सब बात हमें स्कूल के दिनों में कही जाती रही होगी जब हम 7वीं 8वीं 9वीं 10वीं में रहे होंगे। अगर एक साल भी ये काम कर लिया होता तो वो क्या बहुत अच्छी होती, क्यों नहीं अच्छी हो पाई? बिकॉज कोई भी बात हमें तब तक याद नहीं रख सकती। अब मैं इस वाले पॉइंट पे आ रहा हूं धीरे धीरे, ध्यान से आपको सुनना ही है। बीमारी के तफ्तीश में थोड़ा टाइम लगता है ना पता करने में। तो क्यों याद नहीं रहता और क्यों कैसे कोई कैसे कोई चीज याद रहती है, इस बात को समझो आप। हाउ टू रिमेंबर सबसे पहला पॉइंट है।
तो वो शब्द इसीलिए नहीं याद रहे जो सुबह आपने लिखा वो शाम तक भूल गए, और क्योंकि रोज भूल रहे हैं तो फिर आपका मोटिवेशन खत्म हो जाता है, पांच जनवरी के बाद आपने बंद कर दिया। बट शायद आपने ये सोचा नहीं कि क्यों नहीं याद रहा। अब जैसे बहुत सारे लोग द हिंदू की वोकैब करते हैं, इंटरनेट पे बहुत पीडीएफ्स अवेलेबल होती हैं, एक वर्ड उसका हिंदी मीनिंग, वो आपको कोई मदद नहीं करने वाला। अगर आप शायद वो एडिटोरियल पढ़ करके उसमें से दस वर्ड निकालें जहां पे आप फंस रहे हैं, उन वर्ड्स को आप डिक्शनरी में देखें, try to understand the context in terms of usage कि ये वर्ड इस सेंटेंस में इस्तेमाल हुआ है, इसका क्या मतलब हो सकता है। जैसे मैंने अभी आपको बार वाले एग्जांपल से समझाया कि एक शब्द के चार पांच छह सात अलग अलग मीनिंग्स हो सकती हैं। हिंदी मीनिंग में कोई एक मीनिंग आपने रट लिया, अब वही मीनिंग जब आप बिठा करके वहां समझने की कोशिश करते हो तो आपको बाउंस कर जाता है, फिर आपको पढ़ने का भी मन नहीं करता। कोई लाख कहते रहे, सभी को पता है we should read newspapers, we should read magazines, we should we should read novels, but if you are not able to understand even a paragraph at the very start of the reading activity, you will lose motivation. फिर आपको आगे पढ़ने का मन नहीं करता। ये हमारी रियलिटी है या नहीं है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो मैं सीधे सीधे एक डॉक्टर की तरह सबसे पहले बीमारी को पकड़ रहा हूं, क्योंकि बीमारी पकड़ में आ गई ना तो इलाज हो जाता है, नहीं तो हम वोकैब कमजोर है, वोकैब बहुत वीक है, you know vocab याद नहीं रहती, शब्द समझ नहीं आते, भूल जाते हैं, ये वो, यही रोना रोते रहते हैं। अरे क्यों होता है? Why is far more important than what and how, इसीलिए कहा गया क्यों, सवाल पूछना बड़ा जरूरी है। तो आओ इस सवाल को समझते हैं। हमारी बचपन की जो घटनाएं हैं, हो सकता है वो दस साल, बारह साल, पंद्रह साल पुरानी हो, और उसकी बड़ी विविड मेमोरीज आपको रहती हैं, बहुत याददाश्त, मतलब बहुत ताजा है, सजीव चित्रण कर सकते हैं, सजीव वर्णन कर सकते हैं आप अगर कोई पूछे तो कि हाँ जी बचपन में यहाँ घूमने गए थे, ये वाली बर्थडे थी, नाना जी थे, नानी, ये सबको बड़ा वो याद रहता है। But what happened in the last class, कई बार वो याद नहीं रहता। स्कूल और कॉलेज में पड़ोसी से पूछ रहे होते हैं भाई कल क्या कराया था इन्होंने, दिखाना अपनी कॉपी में। तो कभी सोचा हमने what is the reason? Reason ये है कि वो बचपन की बात आपको अभी भी इसलिए याद है और बिल्कुल विविड मेमोरीज हैं क्योंकि आपके माइंड ने एक कनेक्शन और एसोसिएशन उस बात के साथ बिल्ड किया था। If we are able to create some sort of connection और association with our mind, whatever we are learning, we can remember that thing for a longer period of time. जिस बात के साथ भी आपके दिल के तारों ने झंकार पैदा कर ली, एक कनेक्शन आपने बना लिया, वो बात भले ही पुरानी हो वो आपको याद रहेगी। लेकिन जिस बात के साथ आपका कनेक्शन नहीं है, वो बात कल की हो वो आपको आज भूल जाएगी। उदाहरण हमने साफ ले लिया, पड़ोसी से पूछते हैं ना कि क्या कराया है, कल की बात भूल गई आपको, दस साल, पंद्रह, बारह साल, पंद्रह साल पुरानी बात याद। या जीवन के बहुत सारे इंस्टेंस है जो पहला पहला बोलते हैं ना, पहली नजर में देखा था उसको, अभी भी यादें ताजा हैं, तो ये पहला वाला बड़ा याद रहता है, भले ही वो कितना पुराना हो जाए, अभी भी याद है। क्यों? क्योंकि उस घटना में आप पूरी तरीके से इन्वॉल्व थे, कनेक्शन और एसोसिएशन आपने बना लिया था।
तो वही बात यहां पे भी अप्लाई होती है। If I am not able to make a connection और association with a word, I will not be in the position to remember that word for a longer period of time. वो सुबह का शाम को भूल जाएगा आपको। तो इसीलिए यहां पे जब हम हाउ टू रिमेंबर की बात करते हैं तो दो ऐसे फुल प्रूफ मेथड जो कि एक एस्पिरेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको मदद करने वाले हैं, मैं उन मेथड्स की बात कर लूं। पहला मेथड है पीआरएस मेथड। बहुत ही कारगर मेथड है ये, बहुत ही कारगर मेथड है, खासतौर से जो लोग एसएससी के स्टाफ सर्विस कमीशन जो है आपका, उसके जो लोग एग्जाम्स देते हैं, चाहे वो आप सीजीएल की बात करो, CPO, steno, CHSL, MTS, whatsoever, technical, सभी में थोड़ा थोड़ा लेवल का फर्क जरूर होता है। लेकिन वहां पे क्वेश्चंस आपको जो मिलते हैं वोकैब बेस्ड, वो कौन कौन से मिलते हैं भाई? तो पहले आपके पास यहां पे आ जाता है साइनो एंटो, सिनोनिम एंटोनिम, यहां पे आपको बहुत मदद मिलती है। दूसरा आपके पास है, यहां पे अगर बात करें हम तो स्पेलिंग एरर्स, स्पेलिंग एरर्स के क्वेश्चंस में आपको बहुत मदद मिलती है। और तीसरा है O W S, one word substitution. तो आप कहोगे सर ये तो सारे क्वेश्चन टाइप कवर हो गए इस मेथड से, बिल्कुल कवर हो जाते हैं। अब बस बचा IDIOMS एंड PHRASES, और वो भी फिक्स वोकैबुलरी है, तो उसमें तो आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। बट ये सारे के सारे जो क्वेश्चन टाइप हैं चारों हमारे पास, सिनोनिम, एंटोनिम, स्पेलिंग एरर और ओ डब्ल्यू एस, ये बहुत ही टेक्निकल क्वेश्चन टाइप्स हैं। अगर आपको वो सारे रूट वर्ड्स की समझ है जो पेपर में बार बार रिपीट होते हैं, जहां से क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, अगर आपने वो कवर कर लिए हैं तो बिलीव मी, आप खुद उठा करके पिछले दस साल के O W S, synonym, antonym करो, नाइंटी परसेंट क्वेश्चन आप ऐसे ही कर लोगे अगर वो वोकैब का डायनामिक्स, वो साइन समझ आ गया। और ऐसा कहना मेरे स्टूडेंट्स का ही है कि सर जब हम एक बार रूट वर्ड का पूरा डायनेमिक्स समझ जाते हैं तो बहुत आसानी से ऑप्शन को एलिमिनेट कर पाते हैं, even if you are not aware of the meaning of that particular word जो कि एग्जाम में पूछा है। हो सकता है आपको शब्द का मतलब नहीं पता, लेकिन आपको यह जरूर पता है कि ये वर्ड बना कैसे, इसमें रूट क्या है, इसमें प्रीफिक्स क्या है, इसका ऑपोजिट क्या हो सकता है। अगर वो एंटोनिम पूछ रहे हैं तो बिना शब्द का मतलब जाने भी आप उसको टिक करके बहुत आसानी से आ सकते हैं। तो आप कहोगे सर ये कैसे पॉसिबल है, अभी तो लगता था वोकैब तो रटना ही पड़ता है। नो, इट्स नॉट. बहुत ही लॉजिकल है ये मेथड। तो ये मेथड बहुत कारगर होता है, एक्सप्लोर करेंगे हम अभी इसको। और जो दूसरा मेथड है ये है आपका ग्रुप मेथड, यानी शब्दों को अगर हम ग्रुप्स में लर्न करें ना तो फिर शब्द हमें याद रहते हैं। क्यों याद रहेंगे भाई? कोई भी ग्रुप आप तभी बना सकते हो जब उस ग्रुप के मेंबर्स के बीच में कोई ना कोई कॉमनैलिटी हो। आया ना? कोई ग्रुप अगर हम बना रहे हैं तो तभी बना सकते हैं जब कुछ ना कुछ कॉमनैलिटी हो वहां पे, अदरवाइज ग्रुप नहीं बनेगा। अब इसमें हमारे पास जैसे सिनोनिम, वो भी पर्यायवाची शब्दों का एक ग्रुप है, डेफिनेटली उनके बीच में डिफरेंस होता है।
वैसे ही हमारे पास ग्रुप्स आते हैं homophones, paronyms, homonyms, homographs, palindromes, eponyms, you know. So we have so many different groups of words actually. तो अगर आप शब्दों को ऐसे हवा में याद करोगे तो शायद ना याद हो, लेकिन अगर ग्रुप में याद कर लिया तो एक कनेक्शन, एक एसोसिएशन मिल जाता है। अब जैसे मैंने अभी यहां पे बात की होमोफोन्स की, इन सभी को भी फर्दर मैं एक्सप्लोर करूंगा आपके साथ। तो होमोफोन्स किन्हें कहते हैं, नाम से ही पता लग रहा है, शब्द से पता लग रहा है कि दिस इज, होमो का मतलब होता है सिमिलर और फोन का मतलब होता है साउंड। यानी ऐसे शब्द जो सिमिलर साउंडिंग हैं, जिनका उच्चारण आपको मिलता जुलता लगता है, बट उनकी स्पेलिंग्स अलग हैं और उनका मतलब भी अलग है। बहुत सारे शब्द हैं, सैकड़ों शब्द हैं ऐसे। अब जैसे आपको डी यू ए एल, ड्यूअल का मतलब पता है, ड्यूअल का मतलब दो होता है, जैसे dual nature of particle, light, सब आपने साइंस में छठी सातवीं में भी पढ़ा होगा। अभी ड्यूअल, डुअलिटी, द्वैत, लेकिन डी यू ई एल अगर कर दिया जाए डुएल, तो ये हो जाती है फाइट बिटवीन टू पीपल। फर्क सिर्फ एक लेटर का है, डी यू ए एल और डी यू ई एल, प्रोनाउंसिएशन में हल्का सा डिफरेंस। डुअल का मतलब आपको पहले से पता है, आपके दिमाग के डेटाबेस में बैठा हुआ है वो। और डी यू ई एल अगर आपके लिए एक नया वर्ड है तो उस नए वर्ड के लिए एक एसोसिएशन कनेक्शन दिमाग को मिल गया, और वो कनेक्शन है साउंड का, because we learn with the help of our sense organs only, और उन सेंस ऑर्गन्स में कान आते हैं। सिमिलर साउंडिंग है ये। आपको कोलिजन का मतलब पता है, C O double L I S I O N, collision is टक्कर, but C O double L U S I O N, collusion, इसका मतलब कम को पता होगा और ये एग्जामिनर को पता होता है। तो कल्यूजन का मतलब होता है मिली भगत, साठ कांट जिसे हम कहते हैं, some sort of agreement for a negative act. There was some sort of collusion between bankers and businessmen after demonetization in Delhi NCR region. उसी कल्यूजन से कल्यूड आता है, जिसका मतलब साठगांठ करना। वहीं कल्यूजिव बिहेवियर हो गया तो वो एडजेक्टिव बन गया। इसीलिए ग्रामर का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है वोकैब में मास्टरी के लिए, बिकॉज अगर आप ग्रामेटिकल प्रोफाइल ही नहीं पहचान पाते कि what is noun, what is adjective, what is verb, then you may feel that these three words are three different words actually. तीन बार डिक्शनरी देख कर टाइम खराब करोगे। अब अगर आपको पता है कि C O M P L Y comply का मतलब होता है आज्ञा पालन करना, कंप्लायंस आज्ञा पालन, एंड कंप्लायंट आज्ञा पालन करने वाला, तो एक है वर्ब, एक है नाउन और एक है एडजेक्टिव। अगर आपको यह पता है तो आपका समय खराब नहीं होगा, अदरवाइज नहीं पता तो आप तीन बार डिक्शनरी देखोगे। You may feel that these three words are different words. No, it's not. So that is why fundamentals of grammar should be very clear. Grammar is not about mugging up rules. It's a very conceptual thing because grammar is nothing but the mathematics of language. और मैथमेटिक्स में रटना क्या होता है भाई? मैथमेटिक्स तो कंसेप्चुअल है, अगर उसके कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है तो फिर कहीं कोई मुश्किल नहीं आती। तो खैर, तो इस एस्पेक्ट का भी हमें ध्यान रखना है।
ऐसे ही अगला जो ग्रुप है वो है हमारे पास सेकेंड वन इज पैरोनीम्स। बहुत ही प्यारा सा ग्रुप ये भी है। और कंफ्यूजिंग वर्ड्स के क्वेश्चन जहां भी पूछे जाते हैं, जहां आप शब्दों में कंफ्यूज होते हैं, वो इन्हीं दो पर्टिकुलर ग्रुप से आते हैं। अब अगर पैरोनीम के एग्जाम्पल की बात करूं तो बहुत ही पुराना वर्ड, हाई फ्रीक्वेंसी जो एग्जाम में बार बार पूछा गया और उम्मीद करता हूं आप सबको पता भी होगा, इंडस्ट्रियल और इंडस्ट्रियस। अब ये दोनों शब्द कहां से पैदा हो रहे हैं? इंडस्ट्री से पैदा हो रहे हैं, सभी को पता है। इंडस्ट्रियल भी एडजेक्टिव है और इंडस्ट्रियस भी adjective. So the grammatical profile of both the words it's same, both the words are coming out of the root industry. अब इसमें अगर आपको फर्क नहीं पता तो आप फंस जाओगे। तो इसीलिए PHRASES बना लेने बड़े जरूरी होते हैं। जो भी नए शब्द आप सीखें उनके साथ कुछ जोड़ियां बना लें शब्दों के साथ। जैसे आपने कहा इंडस्ट्रियल ग्रोथ, तो आपको ध्यान में रहेगा कि इंडस्ट्रियल का मतलब होता है रिलेटेड टू इंडस्ट्री, जिसकी शुद्ध हिंदी होती है औद्योगिक, औद्योगिक विकास, इंडस्ट्रियल ग्रोथ। और इंडस्ट्रियस पर्सन, इंडस्ट्रियस का मतलब जो बहुत डिलीजेंट हो, बहुत मेहनती हो, चीजों की डिटेलिंग में जाए, तो इंडस्ट्रियस पर्सन, इंडस्ट्रियल ग्रोथ। अब मैं आपसे पूछूं what is the difference between continual and continuous, you may get confused. अगर ये वर्ड दो क्वेश्चन में दे दिया जाए तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं। बट फर्क क्या है? You are preparing for these exams continually और continuously? You are preparing for these exams continually. Continually का मतलब something is continued but with fixed breaks, और कंटिन्यूअसली का मतलब होता है non stop, right? So like you are writing a paper of one hour continuously, एक घंटे का कोई एग्जाम आप दे रहे हो ना, तो बीच में ऐसे नहीं कि उठ जाते हो जरा घूम के तफरी करके आता हूं। You are writing that paper continuously. तो कंटिन्यूअसली का मतलब या कंटिन्यूअस एडजेक्टिव, कंटिन्यूअसली एडवर्ब हो गया। यानी कोई भी चीज अगर कंटिन्यूड है बिना स्टॉप के तो वहां पे हम लगाते हैं क्या, वहां पे हम यूज करते हैं कंटिन्यूअस का। ऐसे लग्जूरियस आपको पता है, लग्जूरियंट आपको नहीं पता इन जनरल। लग्जूरियंट उसे पता होगा जो बड़ा ही सिंसियर स्टूडेंट है, कैंडिडेट है, जो पढ़ रहा है। लग्जूरियस सभी को पता है, luxurious hotels, luxurious cars, full of ऐशो आराम। बट लग्जूरियंट इज व्हाट? जैसे हम कहते हैं लग्जूरियंट ब्लेड ऑफ ग्रास, बरसात के दिनों में बहुत हरियाली होती है, देयर इज लश वेजिटेशन। तो लग्जूरियंट का मतलब होता है हाईली फर्टाइल, हाईली प्रोडक्टिव, जिस चीज की उर्वरता बहुत अच्छी हो, फलों का बाग है, उसके लिए लग्जूरियंट का इस्तेमाल कर सकते हो। और हैं अगेन दोनों वर्ड एडजेक्टिव। तो अगेन इसमें भी सैकड़ों ऐसे ग्रुप आप बना सकते हैं शब्दों के दो दो वर्ड के, और इस ग्रुप की जो एसोसिएशन है, जो कनेक्शन है, इससे आप शब्दों को लंबे समय तक याद रख पाएंगे। तो ये आपके कंफ्यूजिंग वर्ड्स हो गए। और तीसरा जो कि मैनेजमेंट और बैंक के पेपर्स में तो हमेशा से क्वेश्चंस पूछते रहे हैं, वो होमोनीम्स, अब ये एसएससी में भी नया एडिशन है और क्लासेस में मैंने इसके ऊपर क्वेश्चंस भी कराए हैं बैचेस के अंदर। यहाँ भी मैं आपको इंट्रोड्यूस करूंगा सेशंस में। अब देखो आज ये पहला सेशन है तो डेफिनेटली सारी चीज़ें कवर नहीं हो सकती। मैं अभी आपको एक ओवरऑल डायनेमिक समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि वोकैब का पूरा का पूरा साइंस हम किस तरीके से समझ सकते हैं, कैसे बेहतर कर सकते हैं। तो ये था हमारा पहला department, how to remember words. ठीक है, अब इसको थोड़ा एक्सप्लोर करें, उसके बाद फिर आ जाएंगे how to use पे। पहले मैं ये बातें प्रूव कर दूं आपके लिए कि कैसे इन इन क्वेश्चंस में ये मददगार होते हैं। अब जैसे मान लो मैंने आपसे पूछा कि what is one word for someone who walks in sleeping, एक शब्द में उस व्यक्ति को क्या कहेंगे जो कि नींद में चलता है। स्पेलिंग लिखो आप कमेंट सेक्शन में। तो अभी जब स्पेलिंग आप लिखोगे, और ये अपने एक्सपीरियंस है, क्लासेस के एक्सपीरियंस से ही मैं बता रहा हूँ, बच्चे जब कमेंट सेक्शन में स्पेलिंग लिखते हैं तो स्पेलिंग कम की सही होती है क्योंकि शब्द बड़ा है, वो कुछ ना कुछ स्पेलिंग में गलतियां कर देते हैं। इसीलिए मैंने कहा कि यह मेथड आपको स्पेलिंग को भी, बड़ी से बड़ी स्पेलिंग्स को याद रखने में बहुत मदद करता है। फॉर एग्जाम्पल, जो शब्द है वो है S O M N A M B U L I S T, somnambulist. कैसे याद रह पाया ये? क्योंकि रूट वर्ड का डायनामिक्स यहां पे बहुत क्लियर है। एस ओ एम एन एक रूट वर्ड है। जैसे आप हिंदी और संस्कृत में संधियां पढ़ते हैं तो एक मूल शब्द होता है, पीछे जो लगता है वो उपसर्ग होता है और आगे जो लगता है वो प्रत्यय होता है। तो वैसे ही सोमन रूट वर्ड का मतलब ही है स्लीप। ठीक है, एम्बुल जो शब्द है इसका मतलब होता है वॉक करना। जब आप बहुत ही मौज मस्ती में वॉक कर रहे हैं, बहुत ही कैजुअल तरीके से वॉक कर रहे हैं, लेजरली जिसे हम कहते हैं। और I S T वो सफिक्स है जिससे आप कॉमन नाउन बना लेते हैं। तो इस शब्द में तीन टुकड़े हो गए और इन्हीं टुकड़ों को हम टेक्निकली सिलेबल कहते हैं, S Y double L A B L E. So this is a trisyllabic word क्योंकि इसमें तीन टुकड़े हैं। तो ये जो हमारा मेथड है, इससे आपको ये समझ में आएगी बात कि ये शब्द आकाश से नहीं टपकते, शब्द बनने के पीछे साइंस है। और इस पर्टिकुलर मेथड जो पीआरएस मेथड है, पी का मतलब प्रीफिक्स, आर का मतलब रूट और एस का मतलब सफिक्स, इसी को रूट वर्ड मेथड भी कहा जाता है। इससे आपकी इंग्लिश में 65 टू 70% वर्ड्स इससे बनते हैं। और इंग्लिश एक्चुअली एक खिचड़ी लैंग्वेज है, you know there are more than 300 languages जिसकी ये खिचड़ी है, कभी उसके ऊपर बाद में बात करेंगे। लेकिन ये रूट बड़ी अलग अलग भाषाओं, कोई ग्रीक है, Roman, German, French, Latin, you know, तो हम उसकी टेक्निकलिटी में नहीं जा रहे। हमें ये पता होना चाहिए कि भाई इस रूट का क्या मतलब है, और अगर इस शब्द का इस्तेमाल एक इस रूट का इस्तेमाल किसी शब्द में हुआ है, किसी वर्ड में हुआ है, तो उसका क्या पॉसिबल मीनिंग हो सकता है। ठीक है, तो सॉम स्लीप थी, एम्बुल चलना हो गया और आईएसटी लगा दिया तो चलने वाला हो गया, सोमनम्बुलिस्ट। अदरवाइज अगर आपको ये नहीं पता तो लोग यहां पे गलतियां करते हैं, ये जो एम एन ए एम लिखा हुआ है ना, इसी में आगे पीछे कर देते हैं। अब आपको ये कभी वर्ड नहीं भूलेगा। अब मैं ऐसे ही आपसे पूछूं कि भाई नींद में बोलने वाले को एक वर्ड में क्या कहते हैं, what is the word for that, तो वो शब्द है आपका S O M N I L O Q U I S T, somniloquist. अब यहां भी नींद वाला विज्ञान तो आपको समझ आ ही गया। एल ओ क्यू यू जो वर्ड है ये रूट वर्ड अगेन है किसके लिए? बोलने के लिए, टू स्पीक। और I S T definitely वो सफिक्स जो कि common noun, technologist, sociologist, capitalist. और इसी में अगर एब्स्ट्रैक्ट नाउन पे जाओगे तो capitalism, socialism, you know I S M लग गया। अब जैसे यहां पे सोमनम्बुलिज्म, अब वो स्टेट हो गया, अवस्था हो गई, एब्स्ट्रैक्ट चीज हो गई, बट इंसान सोमनम्बुलिस्ट, सोमनिलॉक्विस्ट। अब इसी एम्बुल वर्ड से आपके पास आता है वर्ड एम्बुलेंस। देखो इसके पीछे की क्या इंटरेस्टिंग कहानी है। एम्बुलेंस आज भी जब आप देखते हैं तो कैसे चल रही होती है, कभी दाएं कभी बाएं, यू नो, इस तरह से जहां उसको रास्ता मिलता है टू टू करते हुए, अपना सायरन बजाते हुए। पुराने जमाने में युद्ध के मैदान में जब सैनिक घायल होता था तो उसका जो सहायक सैनिक है जो साथ लड़ रहा है वो स्ट्रेचर पर डालते थे और उसको युद्ध के मैदान से बाहर निकालते थे कि भाई ये घायल है, यहां पड़ा रहेगा तो ब्लीडिंग होगी, मृत्यु भी हो सकती है। और डेफिनेटली युद्ध का मैदान है वो, वहां पे उनको कोई रास्ता पैसेज ऐसे नहीं मिलेगा कि नहीं आप यहां से लेके जाओ, तो वो अपने साथी को स्ट्रेचर पर डाल के जहां से भी रास्ता मिल रहा है दाएं बाएं होते हुए युद्ध के मैदान से बाहर निकाल लेते थे। तो क्यों वो एम्बुलेट करते थे उस समय, तो वहां से एम्बुलेंस शब्द का जन्म हुआ। बाद में जब गाड़ियां आई तो उस गाड़ियों को भी हमने एम्बुलेंस कहना शुरू कर दिया। यहीं से वर्ब आता है एम्बुलेट करना, यहीं से शब्द आता है पेराम्बुलेटर। वो जो बच्चों का कैरेज होता है ना, तो बच्चों को डालकर लोग किसी पार्क के चारों तरफ टहला रहे होते हैं, तो वो पेरीमीटर, पेरी पे एम्बुलेट करना यानी बाहरी इलाकों पे चलना, पेराम्बुलेटर, वहीं से शब्द आया हुआ है। इसी तरीके से लोका की बात की जाए तो बहुत ही हाई फ्रीक्वेंसी वर्ड, इससे आपको एग्जाम में इतने सारे शब्द मिलते हैं, loquacious, eloquent, soliloquist, ventriloquist, colloquial, grandiloquent, magniloquent, you know, बहुत सारे शब्द। लोका का मतलब ही बोलना है। तो जैसे कोई इलोक्वेंट स्पीकर है तो someone is very convincing and effective speaker, उसको इलोक्वेंट स्पीकर बोलते हैं। इसी लोका का इस्तेमाल हो रहा है। कोई लोकेसियस पर्सन है यानी वो पर्सन बहुत टॉकेटिव है, आप जानते होंगे इस शब्द को। वेंट्रिलोक्विस्ट हम बोलते हैं जो कि हमारे मिमिक्री आर्टिस्ट होते हैं, क्योंकि वेंट्री का मतलब बेली होता है और जो मिमिक्री करते हैं उनको अलग अलग जगहों से आवाज निकालनी पड़ती है, बहुत ताकत लगती है, बोलना इज नॉट एन आसान काम, यू नो। तो कहता है ना पेट से आवाज निकालो, कोर से, बिकॉज ये बॉडी का कोर है। कई बार गले को दबाना पड़ता है, यू नो, अलग अलग तरह की आवाजें निकालने के लिए, तो इसीलिए मिमिक्री आर्टिस्ट को आप वेंट्रिलोक्विस्ट बोलते हैं। ये जो हमारे कॉमेडी शोज आते हैं ना, उसमें कई इस तरह के कैरेक्टर नहीं होते जहां पे एक इंसान है और उसने साथ में एक और प्रॉप ले रखा है, वो अपनी भी आवाज निकालता है और साथ में उसकी आवाज भी निकालता है। ये जो अभी पीछे सोनी पे भी आया था एक show, I think last year, जब हमारे कॉमेडियन साहब जीवित थे, श्रीवास्तव जी, राजू श्रीवास्तव, तो उसमें भी आई थिंक पुराने टाइम पे भी जब स्टार वन पे वो लाफ्टर चैलेंज आया करता था, जहाँ से कपिल शर्मा और पूरी नई पौध कॉमेडियंस की पैदा हुई, तो उसमें उस समय भी कैरेक्टर थे। तो आप देखोगे उनके नाम के साथ लिखा होता है वेंट्रिलोक्विस्ट।
Colloquial, C O double L O Q I L, colloquial का मतलब आम बोलचाल की भाषा, लेमैन का जो एक्सप्रेशन है। सॉलिलॉक्वी का मतलब होता है खुद से बात करना, सोलो, खुद लोका बोलना, सेल्फ टॉक, बहुत बार पेपर में आया हुआ है। तो लोका, log, L O G U E, L O C, ये सब रूट वर्ड हैं बोलने के लिए। तो वो जब रूट वर्ड पे और गहराई में जाऊंगा, आज अभी पहला सेशन है, आपको जस्ट एक डायनेमिक समझा रहा हूं। एक मतलब के लिए एक से ज्यादा रूट वर्ड हो सकते हैं और एक रूट वर्ड का एक से ज्यादा मतलब भी हो सकता है। तो बोलने के लिए बहुत सारे रूट वर्ड है। अगर मैं अभी रूट वर्ड पकड़ लूं तो कम से कम पच्चीस तीस वर्ड इसी लोका लॉग लॉक से हम यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ये पावर है इस मेथड की। अगर आपको एक जड़ का पता लगता है ना तो उससे बड़ी सारी ब्रांचेज और सब ब्रांचेज निकलते चली जाती हैं। And then there is no need to mug up words because आप इजीली उसका कनेक्शन बना लेते हो। अगर ये पता लग गया कि एल ओ क्यू यू का मतलब बोलना होता है, तो कम से कम इतनी पावर तो आपको मिल गई कि किसी वर्ड में अगर ये रूट आया हुआ है तो आप ये अंदाजा तो लगा लोगे कि इस शब्द का लेना देना बोलने से संबंधित है। That's it, इतना तो पता लग गया ना। और उतने से भी एग्जाम में काफी काम हो जाता है। एग्जाम में आपको इंटेलिजेंट गेस वर्क करना होता है कि कैसे मैं एलिमिनेट करूं चार में से तीन ऑप्शंस को और करेक्ट पे कैसे पहुंचूं। तो अब मैंने दोनों बातें, आप दो बातें अभी तक प्रूफ हुई हैं। एक तो वन वर्ड में देखो आप, रटने की जरूरत नहीं है, आप बहुत सारे ऐसे ध्यान में रख सकते हो। और दूसरी बात स्पेलिंग एरर्स, बड़े से बड़े शब्दों को आप बहुत ध्यान से दिमाग में रख सकते हैं। अभी जैसे एक मूवी रिलीज हुई एनिमल एक दिसंबर को, बहुत अच्छी जा रही है बॉक्स ऑफिस पे, बट जो उसके डायरेक्टर हैं वांगा साहब, उनकी फिल्मों में एक थीम होती है जिसको लेकर के आपको इंटरनेट पे और आ, आ, मतलब जो हमारे न्यूज़पेपर्स हैं, ऑनलाइन पोर्टल्स हैं, वहां पे एक शब्द बार बार मिलता है, वो है मिसोजिनी, या आप ये कह सकते हो कि टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी। ये शब्द आपको मिलता है कि वो ग्लोरीफाई करते हैं या मिसोजिनिस्टिक होता है उनका, उनकी जो पूरी ट्रीटमेंट है कहानी की। तो अब ये वर्ड क्या है, व्हाट इज मिसोजिनी? ये भी रूट वर्ड है। तो भाई M I S O G Y N Y, misogyny. Miso जो वर्ड है इसका मतलब होता है hate, this is hate और disrespect. And G Y N E, gynae actually base word है, अगर मैं बिल्कुल शुद्ध रूट में जाऊं तो वो एन ए ई होता है। इसीलिए जो गायनेकोलॉजिस्ट की आप स्पेलिंग देखते हो ना, बहुत सारी जगहों पे G Y N A E C O L O G I S T लिखा लिखा मिलेगा आपको, गायनेकोलॉजिस्ट। और कई जगह पे ये एक गायब हो जाता है, तो उसकी भी कहानी बताऊंगा आपको फर्दर। ये देखो, ये सैकड़ों साल के इतिहास हैं शब्दों के बनने में, उनके स्पेलिंग में, लेटर्स में बदलाव के, इवन कई बार तो मीनिंग में बदलाव हो जाता है बड़ी भयंकर तरीके से। There is 180 degree shift in meaning of that particular word. So anyway, तो मिसोजिनी का मतलब क्या हो गया? महिलाओं का अपमान। अब जो मैं ग्रामेटिकल प्रोफाइल की बात कर रहा था, अगर इसी को पकड़ लूं मैं तो <clears throat> मिसोजिनी है आपके पास, ये शब्द एक आइडिया है तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन। जो इस आइडिया में बिलीव करेगा उसे क्या बोलोगे? That person will be called misogynist. कोई सोसाइटी जो महिलाओं का सम्मान नहीं करती उसे क्या कहोगे? मिसोजिनिस्टिक सोसाइटी या मिसोजिनिस्टिक डायलॉग्स, जैसे इस फिल्म के लिए बोले गए या उनकी पुरानी फिल्म कबीर सिंह के लिए भी बोले गए थे। इसी तरीके से अगर कोई इंसान महिलाओं के अपमान पूर्वक उसने कोई बात कही है, जैसे कई बार होता है कोई public personality they made, he made या she made a statement misogynistically, तो इसका क्या मतलब कि महिलाओं के अपमान पूर्वक उन्होंने वो स्टेटमेंट पास किया, तो ये वर्ड जो हो गया वो क्या बन गया? एडवर्ब बन गया। तो क्या कहानी देख रहे हो आप यहाँ पे कि एक ही वर्ड से ये चार वर्ड बन रहे हैं। Yes और no? Misogyny is what? This is abstract noun. How many letters are there? We have 8 letters. Then misogynist, IST लग गया, ये क्या बन गया? Common noun. कितने टुकड़े हैं यहाँ पे? दो टुकड़े हैं, बाईसिलेबिक बोलोगे। यहाँ तीन टुकड़े हो गए, मिसोजिनिस्ट, ये ट्राइसिलेबिक हो गया। मिसोजिनिस्ट एक, कितने टुकड़े हो गए? चार। इसको क्वाड्रासिलेबिक बोलोगे और ये आपका है एडजेक्टिव, बिकॉज आपने कहा misogynistic society. So society is noun and whatever comes before noun and describes that is called an adjective. Misogynistic statements, misogynistic dialogues, and misogynistically, misogynistically, पांच टुकड़े हैं यहां पे, ये आपका एडवर्ब हो गया और आप इसे क्या बोलोगे? Pentasyllabic word, because there are five, five टुकड़ास, फाइव सिलेबल्स। अब अगर मैं आपसे कहूं कि इसका ऑपोजिट क्या होगा, जैसे हमने बात की कि इससे हमें एंटोनिम को ढूंढने में बड़ा फायदा होता है, तो एग्जैक्ट इसका ऑपोजिट मिसोजिनी की अगर हम बात करें तो वो हो जाएगा philogyny. Philogyny, misogynist, philogynist, misogynistic, philogynistic, and misogynistically का ऑपोजिट दैट इज फिलोजिनिस्टिकली। तो क्या समझ आ रहा है कि एक वर्ड हमने मिसोजिनी की चर्चा की और उसके बाद हमारे पास अभी आठ वर्ड्स हैं, वी हैव 8 वर्ड्स। एंड आज के बाद आप अपने जीवन में अगर इन शब्दों से आपकी कहीं भी मुलाकात होती है, you are reading a newspaper, reading a magazine, you are watching a talk show in English and somebody is using these words, you can easily derive the meaning. क्योंकि मिसो का मतलब था हेट, और वहीं पे अगर हम बात करते हैं इस रूट की फिलो, तो फिलो का मतलब होता है लव। तो ये एग्जैक्ट ऑपोजिट है एक्चुअली। तो अब हमें समझ में आ गया कि अगर किसी शब्द के पहले मिस या मिजो लगा है और एग्जामिनर हमें एंटोनिम पूछ रहा है उस वर्ड का, तो उस वर्ड एंटोनिम वही वर्ड होगा जिसके पहले फिलो या फिल लगा हो, क्योंकि जब शब्द बनते हैं तो वो लास्ट का लेटर कई बार कट जाता है।
तो कहीं में कहीं पे F P H I L भी आ सकता है, कहीं P H I L O भी आ सकता है, कहीं P H I L E भी आ सकता है, बट पी एच I L इतना तो रहेगा रहेगा। तो ये लव के लिए हो गया। तो अगर मिसोजिनी महिलाओं का अपमान है तो फिलोजिनी जो है वो महिलाओं का सम्मान है। मिसोजिनिस्ट वो इंसान है जो महिलाओं का अपमान करता है, डिसरिस्पेक्ट करता है, तो फिलोजिनिस्ट वो हो गया जो महिलाओं का सम्मान करता है। एक मिसोजिनिस्टिक सोसाइटी वो है जो महिलाओं का अपमान करती है, तो फिलोजिनिस्टिक वो हो गई जो महिलाओं का सम्मान करती है। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। And he made a statement misogynistically and philogynistically. तो महिलाओं के सम्मान पूर्वक वो उन्होंने स्टेटमेंट पास किया, ये एडवर्ब बन गया। तो इतनी सारी लंबी लंबी स्पेलिंग्स आप ध्यान में रख सकते हो। सिनोनिम एंटोनिम का काम हो सकता है, वन वर्ड का काम हो सकता है। पेपर में पूछ ले what is one word for someone who respects women, the word is philogynist. अब यहां लिटरल मत चले जाना कि फिलो का मतलब लव है तो समवन हु इज फिलोजिनिस्ट, उसको जहां महिलाएं दिखती हैं उसका प्यार उमड़ पड़ता है, ऐसा नहीं है, थप्पड़ और पड़ेगा उसे। तो लिटरल नहीं जाना, बिकॉज प्यार की पहली, उससे पहले कौन सी सीढ़ी होती है? रिस्पेक्ट। अगर आपका रिस्पेक्ट नहीं है तो लव कहां से होगा? मतलब वो पहली चीज है ना, पहली शर्त है। तो वो हेट और love, it's not literal, literal भी हो सकता है बट वो डिसरिस्पेक्ट और रिस्पेक्ट के साथ जा सकते हैं। अगर मैं शब्दों की बात करूं तो अभी झड़ी लग सकती है यहां पे शब्दों की, अगर सिनोनिम एंटोनिम की हम बात करें तो। अब जैसे आपके पास एक शब्द आता है मिस के साथ ही, मिसैंड्री, मिसैंड्रिस्टिक लॉज आपने सुना होगा, मिजोगेमी, मिजोगेमस सोसाइटी, तो ये गेमीज मैरिज है। तो एक ऐसा समाज जिसका शादी नामक संस्था से भरोसा विश्वास उठ चुका है, उस समाज को मिसोगेमस सोसाइटी कहोगे, M I S O G M O U S. किसी इंसान का शादी नामक संस्था से भरोसा विश्वास उठ चुका है, that person will be called misogamist. Philogamous जिसको शादी से बड़ा प्यार है, philogamous society, like we Indians are, you know. So philogamous, love for marriage, philogamy, hate for marriage, misogamy. इसी तरीके से मैंने मिसेंड्री शब्द का इस्तेमाल किया, जैसे जी वाई एन ई आपने देखा वो महिलाओं के लिए है रूट वर्ड, वैसे पुरुषों के लिए A N D R root word है, एंड्रो, वहीं से एंड्रॉयड आता है आपका। तो इसीलिए अब आगे से कोई पूछे कि भाई एंड्रॉयड का ऑपोजिट क्या होगा, you know what is the opposite of android, तो एंड्रॉयड का ऑपोजिट है आपका गायनॉइड। ऑपोजिट के लिए मैं दोनों तरफ एरो बना रहा हूं, अगर मीनिंग होगा तो सिर्फ एक तरफ एरो, ऑपोजिट है तो दोनों तरफ एरो लिखूंगा, ये ध्यान रखिएगा। तो जी वाई एन ई यानी जो महिला जैसा हो वो गाइनॉइड हो गया जैसे, और ये एंड्रॉयड जो पुरुषों जैसा हो। अब यहीं से शब्द अभी जो मैंने बोला वो क्या था, दैट वाज मिसेंड्री।
तो जैसे मिसोजिनी जो है वो महिलाओं का अपमान है, वैसे ही मिसेंड्री जो है वो पुरुषों का अपमान है। और न्यूज़पेपर्स में एक शब्द आया मिसेंड्रिस्टिक लॉज, जो एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण और दुखद घटना घटी थी निर्भया केस 2012 में। तो उसके बाद कानूनों में बदलाव किए गए महिलाओं के साथ जुड़े हुए अपराधों को लेकर के, लेकिन उसमें शायद थोड़ा अपर हैंड महिलाओं को दे दिया गया और उस कानून की वजह से बहुत सारी दिक्कतें परेशानियां समाज में दिखाई देने लग गई। यानी महिलाओं ने गलत तरीके से पुरुषों को उस कानून का शिकार बनाना शुरू कर दिया। किसी का शिकार अगर करना है तो बोल दो जी इसने मेरे साथ ऐसा किया वैसा किया, या बहुत तरह के इस तरह के केसेस आने लग गए। तो फिर न्यूज़पेपर्स में एडिटोरियल्स आर्टिकल्स आने शुरू हुए और वहां पे क्या कहा गया कि these laws are misandristic laws. तो मिसेंड्री जो शब्द है आपका, this is again abstract noun, ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया और मिसेंड्रिस्टिक क्या बन गया, एडजेक्टिव। तभी इसके साथ आगे क्या जुड़ गया, लॉज। यानी ये ऐसे कानून है जो पुरुषों का सम्मान नहीं कर रहे। मतलब उसमें कुछ इस तरह का प्रावधान था कानून के अंदर कि शिकायत पर ही आपको जेल में डाल देते थे बिना तफ्तीश के। तो भाई शातिर महिला और पुरुष दोनों हो सकते हैं। कोई शातिर महिला, वो बड़ी सारी स्टोरीज है, मैं अब उस स्टोरीज में नहीं जा रहा, आपको न्यूज़पेपर में मिल जाएगा, नेट पे मिल जाएगा। <laughs> बहुत सारी इंटरेस्टिंग स्टोरीज पैदा हो। मतलब किसी को लूटने के लिए शादी कर ली, बाद में आरोप लगा दिया, फिर उससे पैसे ले लिया, ये कर लिया वो कर लिया, वो बेचारा जेल में है इंसान, वो पुरुष सीधा साधा बट फंस गया वो। तो मिसएंड्रिस्टिक वहां पे आपको देखने को मिला। तुरंत आपके दिमाग के घोड़े दौड़ने लग जाते हैं और अब आप शब्दों को एक अलग चश्मे से देखना शुरू कर देते हो। अब आपको रटने की बीमारी खत्म हो जाती है। इवन आप देखोगे बहुत सारे जो मेडिकल फील्ड के वर्ड्स हैं, क्योंकि बड़े बड़े शब्द होते हैं वहां पे, फार्मा के वर्ड्स, you know, अलग अलग फील्ड के वर्ड्स को भी समझना शुरू कर दोगे जब आपको रूट की समझ हो जाती है कि अच्छा ये रूट वर्ड है तो इसके इसका ये मीनिंग हो सकता है। ठीक है, अब जैसे ये फिल की ही बात की जाए तो अब इसमें थोड़े से डायनेमिक्स को मैं आपको और डिटेल में समझाता हूं, जहां पे प्यार और घृणा की बात है, कैसे ये सिनोनिम एंटोनिम का काम करते हैं। अब जैसे आपने कोविड के टाइम पे ये सुना होगा कि भाई ये जो आ, आपका मास्क है वो हाइड्रोफोबिक मटेरियल का बना है। आप वो अपने एन नाइन्टी फाइव मास्क उठा के देखें, उनके पैकेट्स पे लिखा होगा हाइड्रोफोबिक, तो वो कैसे लिखा हुआ है, यही रूट वर्ड है। तो हाइड्रोफोब का एग्जैक्ट ऑपोजिट क्या हो जाएगा, हाइड्रोफाइल। अब देखो ये फिल वर्ड पहले लग जाता है, फिल या फिलो, और फाइल बाद में लगता है सफिक्स के तौर पे। अब ये हाइड्रोफोब और हाइड्रोफाइल कॉमन नाउन हो गया। हाइड्रो का मतलब वाटर, फोब का मतलब जो डरे उससे दूर भागे, और फाइल का मतलब जो उसकी तरफ आकर्षित हो। अब यहां ये प्यार लिटरल नहीं है। अब जैसे आपने साइंस में पढ़ा इलेक्ट्रोफाइल, कोई इलेक्ट्रोफाइल एलिमेंट है, या अगर इलेक्ट्रोफाइल का इस्तेमाल हो रहा है इसका मतलब इलेक्ट्रॉन के प्रति उसकी अफिनिटी है, उधर उसका झुकाव है, उसके लिए उसके मन में प्यार है। So that is what electrophile. तो वो फाइल लगने का मतलब कि भाई उसकी तरफ झुकाव, तो हाइड्रोफोब यानी पानी से दूर भागे और हाइड्रोफाइल पानी को आकर्षित करे। तो अगर वो हाइड्रोफोबिक मटेरियल का बना हुआ है तो पानी उसके ऊपर टिकेगा ही नहीं। ठीक है, अब इसी पैटर्न पे हाइड्रोफोबिया आ गया, क्योंकि एग्जामिनर आपको क्या पूछता है, डायरेक्शन क्या लिखा होता है पेपर में, what is the exact synonym, what is the exact antonym of that particular word. तो एग्जैक्ट एंटोनिम, एग्जैक्ट सिनोनिम में आपको जो उसका ग्रामेटिकल एस्पेक्ट है वो भी ध्यान में रखना पड़ता है कि ये शब्द ग्रामेटिकली क्या है। तो हाइड्रोफोबिया का एग्जैक्ट ऑपोजिट क्या हो जाएगा, हाइड्रोफीलिया। ये स्टेट हो गया एब्स्ट्रैक्ट नाउन हाइड्रोफीलिया। तो अब अगर इसी का आपको एडजेक्टिव बनाना है तो क्या बन जाएगा कि भाई ये हाइड्रोफोबिक मटेरियल का बना हुआ है, इसका एग्जैक्ट ऑपोजिट हो जाएगा हाइड्रोफिलिक का बना हुआ है। तो क्या बात अब हमें समझ में आ गई। मैंने हाइड्रो का एग्जाम्पल लिया है, ऐसे भरपूर एग्जाम्पल्स। जेनोफोबिया, जेनोफोबिया क्या होती है? जब आप अपने से अलग आइडेंटिटी रखने वालों से प्यार नहीं रखते, उनसे दूर भागते हैं, तो वो जेनोफोबिया कही जाती है कि भाई आप कोई दूसरे देश का है, दूसरे संप्रदाय का है, कम्युनिटी का है, आप उसके लिए वेलकमिंग नहीं हैं। अगर अनवेलकमिंग हैं तो आपको जेनोफोब कहा जाएगा। और अगर आप वेलकमिंग हैं, अपने से अलग आइडेंटिटी रखने वालों के लिए बिल्कुल वेलकमिंग है, उनका स्वागत करते हैं, तो आपको क्या कहा जाएगा? You are a xenophile. तो बहुत सारे शब्द यहां से निकलेंगे इसी पैटर्न पे। तो अब आपको क्या समझ में आ गया? आपको इतनी बात समझ आ गई कि अगर कोई वर्ड है जिसके लास्ट में फोब लिखा है और एग्जामिनर मुझसे पूछ रहा है कि इसका ऑपोजिट क्या होगा, तो आपको ऑप्शंस में देखना है कि किस ऑप्शन के लास्ट में फाइल लिखा हुआ है। आपका काम हो गया। हो सकता है कि फोब और फाइल के पहले लिखे हुए वर्ड का आपको मतलब नहीं पता। जैसे यहां पे हाइड्रो बहुत ही बेसिक वर्ड है, सभी को पता है हाइड्रो का मतलब पानी होता है, अक्वा का मतलब भी A Q U A, aqua का मतलब भी पानी होता है। तो ये दोनों वर्ड अगर हैं तो शब्द का कहीं ना कहीं पानी से लेना देना है। तो जैसे मैंने कहा जेनोफोबिया, नहीं पता आपको एक्स ई एन ओ जेनो का क्या मतलब, बट इतना तो पता है कि यार अगर फोबिया का ऑपोजिट पूछ रहा है तो वो फीलिया होगा, फोबिक का पूछ रहा है तो फिलिक होगा, फोब का पूछ रहा है तो फाइल होगा। ये सिर्फ ग्रामेटिकल प्रोफाइल की कहानी है। So this is C N common noun, this is A B N abstract noun, state हो गया, और दिस इज व्हाट ये एडजेक्टिव। अब हमें इतनी बात समझ आ गई कि भाई फोब का ऑपोजिट फाइल होगा, फोबिया का ऑपोजिट वो शब्द होगा जिसमें फीलिया लिखा हो लास्ट में, और फोबिक का ऑपोजिट वो होगा जिसके लास्ट में लिखा हो फिलिक। और ऐसे हमारे पास बहुत सारे पेयर्स हैं प्रीफिक्सेस के और सफिक्सेस के जो एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। और आप प्रीवियस ईयर पेपर्स उठा के देखेंगे, जो क्लासेस में मैं बिल्कुल शॉर्ट, इसीलिए उसको बिल्कुल आपके लिए आसान बना करके कि वो रूट्स, वो प्रीफिक्सेज, वो सफिक्सेज जानो जो हाई फ्रीक्वेंसी है, जो बार बार रिपीट होते हैं, आपको 60-70% क्वेश्चंस वहां से जरूर मिल जाएंगे। ज्यादा मुश्किल आपको नहीं पड़ेगी, रटना आपको नहीं पड़ेगा।
तो ये फायदा होता है इस पीआरएस मेथड का। So I have proved my point. You can easily remember the spellings of lengthy words. So spelling errors में आपको बहुत ताकत मिलती है। आपको शब्द के देखने का नजरिया बदल जाता है actually, because you do know that how many tukdas are there, how many syllables are there in making that one word. And even it helps out in pronunciation as well. Pronunciation is not the aspect that is going to be tested in your examination, but someone who's facing interviews and GDs or someone who's interested in improving his or her pronunciation, this particular method helps out very much. Because ये पूरा साइंटिफिक है कि अगर एक शब्द है तो उसके किस टुकड़े पे वोकल स्ट्रेस, आपकी आवाज का प्रभाव ज्यादा होना चाहिए। अब जैसे ये है misogyny, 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 it's not misogyny. आप मोनोटोन में नहीं बोलोगे, मिसोज, सॉज पे आपकी आवाज ऊपर जाएगी। Misogyny, misogyny, it's a misogynistic statement, misogynistic, misogynistic, दो बार आवाज उठी जिन और इक पे। It's a misogynistic statement, this is the misogynistic treatment. तो ये प्रोनाउंसिएशन का भी एस्पेक्ट कि भाई which particular syllable should take vocal stress in speaking, and जो लोग इसका ध्यान रखते हैं उनकी स्पीकिंग ही आपको आकर्षित करती है। And deep down each one of us wants this thing कि भाई हमारे पास, काश मेरे पास भी you know ऐसी स्पीकिंग स्किल्स होती। आप कई बार मोनोटोन में बोलते हैं, you are giving equal stress to all the syllables used in that particular word because you do not know. This is not photography, this is photography. Photography. This is not choreography, this is choreography. It's not about, yeah, about. It's about, about, about. B O W T is the sound actually. उस पर वोकल स्ट्रेस ज्यादा है। It's not internet penetration in our uh, in our country. This is internet, internet. Inter पे जोर कम है, नेट पे ज्यादा है। Internet. It's government, it's not government. इतना चबा के नहीं बोलना हमें। It's government, government, performance. It's not performance, this is performance, performance. तो आपकी प्रोनाउंसिएशन भी इंप्रूव होती है, राइट? और प्रोनाउंसिएशन जब इंप्रूव होगी, बिकॉज अच्छी और इफेक्टिव स्पीकिंग के लिए pronunciation plays one of plays one of the important roles actually, because there are so many factors in effective speaking. There is vocal intonation, vocal energy, voice modulation, projection of voice, diction and pronunciation. So if your pronunciation is good, you do know that how many syllables are there, which particular syllable should take stress. And again, इसमें भी आपको मदद कौन कर सकता है? डिक्शनरी। जो हमने शब्द देखने की बात की ना कि जब आप उस वर्ड को Cambridge dictionary, Oxford dictionary, Merriam Webster, Collins dictionary, इन डिक्शनरीज में डाल करके शब्द के बारे में पढ़ रहे हैं, तो वहीं पे छोटा सा आइकन बना होता है लाउड स्पीकर का भी, लिखा होता है B R E, British English, American English, North American. तो उस आइकन पे भी क्लिक करिए और वहां पे जो छोटा सा लाउड स्पीकर है ना, उसको दो चार बार कानों में डालें, सुने कि what is the right pronunciation of that particular word. There are lot of there are lots of words actually जिनको आप बचपन से गलत बोल रहे हो, तो अभी एसएससी जैसे एग्जाम्स तो डेफिनेटली दे वो इंटरव्यूज और जीडीज नहीं लेते, बट बैंक में है वो और मैनेजमेंट एग्जाम्स में है वो। You are preparing for UPSC, you have to face interviews. या नहीं भी अगर फेस करना है, जैसे मैंने कहा ही शुरू में कि कहीं ना कहीं हम सब काम ही तो करेंगे, काम इंसानों के साथ करेंगे और वहां पे हमें कम्युनिकेट करना होता है। और आपको भी डीप डाउन पता है अपने स्कूल और कॉलेज की ही जिंदगी बिताते हुए कि आपकी क्लास में, आपके ग्रुप में someone who was good at communication, सब लोग उसको देखते थे। जब वो डिबेट में, डेक्लेमेशन में, इलॉक्यूशन में, स्पीचेस में पार्टिसिपेट कर रहा है या कर रही है। And this is one of the important skill sets. But again दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से ये सब हमारे अकेडमिक्स में कभी उतना फोकस नहीं दिया जाता, या दिया जाता है तो that is limited to certain school, certain stations like A class station, B class station, what we call. शायद मेट्रो शहरों में बच्चों में ज्यादा हो, बट जो हमारा शहर मेट्रो शहरों में कितना हमारा देश रहता है, हमारा देश गांव और कस्बों में बसता है और वहां पे इस लेवल की समझ नहीं होती बच्चे को। वो बेचारा स्ट्रगल कर रहा होता है। कई बार उसकी हार्ड स्किल्स बहुत अच्छी हैं, he or she has a decent command over his or her subjects, but when it comes to communicate about that, उसकी हालत खराब हो जाती है। तो सामने वाला तो कम्युनिकेशन कैसे, अंतर्यामी थोड़ी कि पता लग जाएगा कि आपके अंदर क्या ज्ञान है। और हम छुपे रहते हैं कि यार कहीं पोल ना खुल जाए, क्योंकि अपना ही बोलना हमें खुद सुनना अच्छा नहीं लगता। फिर हमें लगता है यार ये न्यूज रीडर्स कितनी अच्छे बोलते हैं, ये इंटरव्यू जो लोग ले रहे हैं या दे रहे हैं, how good they are in communication. So again this method, PRS method, helps you out, helps you out a lot in that aspect as well. चलिए अब जो दूसरा एस्पेक्ट है, क्योंकि आज मैं थोड़ा सा इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, इन पे बिल्ड हम फर्दर करेंगे आगे आगे वाले सेशंस में। जो ग्रुप मेथड की मैं बात कर रहा था उनकी भी थोड़ी सी चर्चा कर लूं। अब जैसे हमारे पास होमोफोन्स हैं, similar sounding but different in spellings and different in meanings. अब जैसे मैं पूरे विश्वास के साथ ये कह सकता हूं कि एम ई टी ए एल इसका मतलब आप सभी को पता है, but M E double T L E इसका मतलब कम को पता है आप में से। ऐसे ही M E D A L medal का मतलब पदक होता है, आप सबको पता है, but M E double D L E medal का जो मतलब है ये आप में से कम को पता है, ठीक है। सो, ऐसी P A P E D L, इधर लिख देता हूं, P E D A L pedal आप सभी को पता है, नाउन है, जो पैर से दबाओगे वो पेडल है, but P E double D L E भी पेडल होता है, और इसका क्या मतलब है या इसमें हम शायद कंफ्यूज हो जाए। तो यही कहानी है, मैंने वही आपको डायनेमिक समझाने की कोशिश की कि हमारा दिमाग कोई बात कभी ध्यान में रख सकता है जब उसके साथ वो कोई एसोसिएशन या कनेक्शन बिल्ड कर पाए। और यहां पे वही कहानी है कि मेटल का ज्ञान आपके दिमाग में पहले से है, मेटल का मतलब धातुएं होती हैं, लेकिन अगर मेटल का नहीं ध्यान है और वो साथ में सीख रहे हो तो आपका दिमाग एक कनेक्शन बनाएगा कि भाई मेटल पहले से था, T L double T L E, it's a new learning and this new learning can create some sort of association and connection with the metal. इस मेटल, ये भी मेटल नाउन है और इसका मतलब होता है आपकी पोटेंशियल, आपकी काबिलियत। जैसे हम कहते हैं ना कि you have to prove your mettle, हमेशा सेंटेंसेस में जरूर देखो, डिक्शनरीज में भी इसीलिए सेंटेंसेस बने होते हैं, you have to prove your mettle, आपको अपनी काबिलियत प्रूव करनी पड़ेगी। वैसे ही अगर बात करें हम मेडल की, ये नाउन है, पदक होता है जिसका मतलब, बट ये मेडल जो है ये वर्ब है और इसका मतलब होता है टू इंटरफेयर एक्चुअली, किसी के काम में दखल देना, राइट। सो डोंट मेडल, मेरे काम में हस्तक्षेप ना करो। उसी तरीके से पेडल जो है ये नाउन, यहाँ पे भी पेड जो है ना ये रूट वर्ड है। पेड का मतलब ही पैर होता है और पेड का मतलब चाइल्ड भी होता है। इसकी बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। रूट वर्ड ऐसा है कि चलते जाएगा ये। तो पेड एक्चुअली जो चाइल्ड वाला वर्ड है ना वो एक्चुअली ओरिजिनली पाइडोस था, पी ए ई डी था वहां पे एक्चुअली। तो वहीं से बच्चों के डॉक्टर को आप क्या बोलते हो, पीडियाट्रिशियन बोलते हो, वो शब्द वहीं से आता है, पीडियाट्रिशियन, पीडियाट्रिक, राइट। और बहुत ही प्यारे तरीके से जो शब्द आप एक बचपन से जानते हैं, आर्थोपेडिक, हड्डियों के डॉक्टर को बोलते हैं, सब जानते हैं, बट यहाँ पे इसका मतलब हड्डी नहीं होता, आर्थो का मतलब होता है सीधा करना, इरेक्ट करना, और पेड का मतलब है चाइल्ड, यानी जो बच्चे को सीधा करे। तो पुराने जमाने में जब छोटे बच्चों की हड्डियां टूट जाती थी, जो डॉक्टर्स वो सपोर्ट लगा करके बच्चों की you know हड्डियां सीधी करते थे, उनको आर्थोपेडिक कहा गया। क्योंकि पहले तो शरीर ज़्यादा मजबूत हुआ करते थे ना, अब तो बहुत सारी बीमारियां हो गई, बच्चे बेचारे पैदा होती आंखों में चश्मा होता है, डायबिटिक हो जाते, तो <laughs> उस समय बच्चों ही कमजोर होते, तो बच्चों को जो सीधा करता था उसको आर्थोपेडिक कहा गया। इसीलिए जो दांतों को सीधा करते हैं उनको ऑर्थोडोंटिस्ट कहा जाता है। तो आर्थो का मतलब इरेक्ट करना है, सीधा खड़ा करना ही कोई चीज, और पेड मतलब बच्चे को। लेकिन धीरे धीरे ओवर द पीरियड उसको हड्डियों का डॉक्टर बोला जाने लग गया। तो यही बड़ी इंटरेस्टिंग एनिक्डोट्स जुड़े हुए हैं शब्दों के बनने के लिए, इसी को हम एटिमोलॉजी कहते हैं। This is very interesting actually, we will explore further in classes. ये पेडल जो है ये वर्ब है, इसका मतलब होता है किसी चीज को घूम घूम करके बेचना, इसको हॉक करना कहते हैं, फेरी लगाना, इसी को आप हॉकर बोलते हो। तो आपने जरूर सुना होगा ड्रग पेडलर्स, ये आपने सुना होगा ड्रग पेडलर्स। तो ये ड्रग पेडलर शब्द का जन्म कहां से हुआ है भाई? कोई ड्रग जो है दुकान खोल के तो बेचेगा नहीं, उसको पता होता है कि उसका पोटेंशियल बायर कहां पे मिलेगा और वहां जाकर के वो बेचता है। तो ड्रग पेडलर इसीलिए कहते हैं इसको, हॉक करना वर्ब हो गया। तो बहुत ही बेसिक शब्द मैंने जस्ट इस बात को समझाने के लिए लिए हैं। और अगेन जैसे यहाँ पे आपको तीन ग्रुप दिखाई दे रहे हैं ना, ऐसे सैकड़ों ग्रुप्स हैं, ऐसे सैकड़ों ग्रुप्स हैं। And in vocab batches I do cover all those groups in a very detailed manner जो कि हाई फ्रीक्वेंसी हैं। और अगेन इन शब्दों का इस्तेमाल जैसे बैंक और मैनेजमेंट के पेपर्स में ज़्यादा होता है, बट अगर आप वोकैब को बेहतर करना चाहते हो तो ये बहुत कारगर मेथड है। अभी जैसे अब आपको इल्यूजन का मतलब पता है, इल्यूजन का मतलब भ्रम होता है, but allusion A double L U S I O N क्या हो गया? तो भाई वो शब्द जो है उसका मतलब होता है इनडायरेक्ट रेफरेंस। इल्यूजन आपको पता है भ्रम, और वही कहानी यहां पे काम करेगी कि भाई एक मेथड मुझे पता है एक वर्ड पता है, दूसरा वर्ड नहीं पता, इधर आई था इधर ए हो गया। तो इल्यूजन का मतलब एक किमेरिकल सिचुएशन, एक भ्रम की स्थिति जो है ही नहीं, उसका एहसास आपको हो रहा है। बट अल्यूजन का मतलब होता है इनडायरेक्ट रेफरेंस। जैसे कोई टीचर अपनी क्लास में होमवर्क दे और अगली सुबह पूरी क्लास से वो पूछे आने के बाद कि भाई what is the answer of the first question, and there is a pin drop silence in the class. What is the answer of second question? Again कोई गर्दन ऊपर नहीं उठ रही, पूरी क्लास गर्दन नीचे किए हुए। Then the teacher will have an illusion that nobody has done the homework. और इसी अल्यूजन नाउन के लिए हमारे पास वर्ब आता है अल्यूड। आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन में बहुत बार मिलेगा what have you alluded from the passage, यानी आपने पैसेज से इनडायरेक्टली क्या रेफर किया। जो इन्फरेंस बेस्ड क्वेश्चन आते हैं उसमें ये शब्द जो है आपका इस्तेमाल होता है। ठीक है, what have you alluded from the passage. अब इसी तरीके से जैसे मैंने बात की, आपके पास पैरोनीम्स भी हैं। पैरोनीम्स की खासियत क्या है भाई, इनका बेस वर्ड सेम होता है। अब सपोज मैंने ये दो वर्ड यहां पे लिखे, वुमनली एंड वुमनिश, और यहां पे मैं आपको सेंटेंस देता हूं। पहला sentence, his blank place traits are distasteful, her grace is infectious. और आपको ये कहूं कि इन्हीं दो वर्ड्स में से एक वर्ड आपको चूज करना है पहले के लिए, मतलब इन दोनों में से एक वर्ड एक ब्लैंक प्लेस में जाएगा और दूसरा वर्ड दूसरे ब्लैंक में जाएगा। कौन सा वर्ड चूज करोगे आप? तो ये बहुत ही प्यारी कैटेगरी है या ग्रुप है शब्दों का, जहां पे आपको ये एहसास होता है कि ये शब्द मुझे आता है बट वो शब्द आता नहीं हमें। तो इसीलिए बहुत ही प्यारा मेथड है ये वोकैब को बेहतर करने का। पहले में आप लेके जाएंगे कौन से वर्ड को, पहले में वुमनिश जाएगा और दूसरे में आएगा वुमनली। अब आप यहां तो देखो तो दोनों शब्द वुमन से ही बन रहे हैं। And if we talk about grammatical profile, both the words are adjective actually. दोनों के दोनों शब्द एडजेक्टिव है। यहाँ ट्रेट्स के पहले और इधर ग्रेस, दोनों शब्द नाउन, नाउन के पहले एडजेक्टिव आ रहा है यहाँ पे। तो आप इसको कैसे डिफरेंशिएट करोगे? ये कॉनोटेशन का फर्क है। वुमनिश जो वर्ड है ना, This word has negative connotation and womanish का इस्तेमाल एक पुरुष के लिए होता है अगर उस पुरुष का व्यवहार पुरुषों जैसा न होकर महिलाओं जैसा है। So if a man's behaviour is a bit unmanly, in that particular case we use the word womanish, right? जैसे मोस्ट ऑफ द टाइम आप देखते हो ना, कई बार जिस तरह का कैरिकेचर डिजाइनिंग कैरेक्टर की करते हैं फिल्मों में भी वो, अगर आप मधुर भंडारकर की फिल्में देखें पेज थ्री या फैशन, तो खासतौर से कुछ फैशन डिजाइनर्स को जिनको वो गे के तौर पे प्रोजेक्ट करते हैं, तो उनका जो मैनरिज्म है, भाव भंगिमाएं हैं, that is called what? Womanish traits. जबकि womanly, this word has positive connotation and this word will be used for a woman in a very positive connotation, positive context. तो वुमनली ग्रेस, वुमनली एलिगेंस, एक महिला की जो पॉजिटिव क्वालिटीज हैं उसकी तारीफ के लिए हम वुमनली का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे ही आ, हमारे पास शब्द है डिस्क्रिमिनेटरी और डिस्क्रिमिनेटिंग। अब हमें लगेगा शब्द तो बड़ा आसान है यार, डिस्क्रिमिनेट का मतलब भेदभाव करना होता है, हम सब जानते हैं, उसी से तो बन रहा है। कुछ ये भी फील कर सकते हैं कि both the words are interchangeable, एक के बदले दूसरा लगा देंगे, दोनों के दोनों तो एडजेक्टिव ही लग रहे हैं, बट ऐसा नहीं होता। आपकी डिस्क्रिमिनेटिंग एबिलिटी होती है। डिस्क्रिमिनेटिंग एक पॉजिटिव वर्ड है, यानी वो इंसान जिसके पास डिस्क्रिशन है, जो चीज़ों को अलग अलग करके समझ सकता है। और अगर बात करी जाए वहीं पे डिस्क्रिमिनेटरी की, तो ये वर्ड नेगेटिव कॉनोटेशन का है, जैसे आप सुनते हैं discriminatory practices in that organisation, यानी उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो भेदभावपूर्ण प्रैक्टिसेस हैं, डिस्क्रिमिनेटरी प्रैक्टिसेस। तो discriminating ability and discriminatory practices. तो ये एक अच्छा तरीका है शब्दों को दिमाग में रखने का। कहीं अगर आप जस्ट पॉजिटिव और नेगेटिव दिमाग में रखने की कोशिश करोगे तो शायद भूल जाओगे। FRASES बना लिया करो। जब भी आप नया शब्द सीखो, try to make a phrase. Phrase का मतलब ग्रुप ऑफ वर्ड्स। पूरा सेंटेंस अगर नहीं बना रहे तो कम से कम एक शब्द के साथ उसकी जोड़ी बना लो। अब अगर आपने discriminating ability and discriminatory practices दिमाग में बैठा लिया, सो ताउम्र ता, ता जिंदगी आपको ये याद रहने वाला है कि what is the meaning of these words, आप शायद कंफ्यूज ना हो। तो ऐसे ही चाइल्ड, चाइल्डिश और चाइल्ड लाइक, अब दोनों शब्द में चाइल्ड आया हुआ है, और मैं देखता हूं मेरे हर एक बैच के अंदर, इवन ग्रामर में भी जब हम पढ़ रहे होते हैं ना, नाउन का चैप्टर, और मैं वहां पे कॉमन नाउन से एब्स्ट्रैक्ट नाउन पूछ रहा होता हूं कि चाइल्ड से क्या एब्स्ट्रैक्ट नाउन बनेगा, तो करीब करीब फिफ्टी परसेंट जनता चाइल्डिश बोल रही होती है। तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन चाइल्डहुड होता है, चाइल्ड से बनने वाला। चाइल्ड कॉमन नाउन है, हर बच्चा को बच्चा कहोगे, common noun, it's a common word. And बचपन का भाव, भाववाचक संज्ञा, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है childhood. Childish and childlike, both these words are actually adjective. And again, what is the difference? ये दोनों के दोनों एडजेक्टिव हैं और डिफरेंस क्या है? अगेन चाइल्डिश जो है वो नेगेटिव कॉनोटेशन है और चाइल्ड लाइक जो है वो पॉजिटिव कॉनोटेशन है। तो I am irritated अगर सेंटेंस बनाने की बात की जाए तो सामने वाला क्या होगा भाई? I am irritated by your childish behaviour and I am impressed by her childlike qualities. तो अगर चाइल्ड लाइक क्वालिटीज की बात करें तो इसका मतलब होता है बच्चे की तरह बिल्कुल ही इनोसेंट। अगर आप इनोसेंट हैं तो वो चाइल्ड लाइक में आ गया। जैसे बच्चे बिल्कुल बिना मुखौटे के होते हैं, इनोसेंट। और चाइल्ड जो है ये इमेच्योर के लिए है। अगर आप कहीं भी इमेच्योरिटी शो करते हो ना तो वहां पे आप चाइल्डिश लगाओगे तो सामने वाला आपके बचपने वाले व्यवहार से इरिटेटेड होगा। अब हमें पता लग गया कि इरिटेटेड है तो इसका मतलब हमें नेगेटिव वर्ड चाहिए बिहेवियर के पहले। अगर सामने वाला इंप्रेस्ड है तो इंप्रेस्ड हमेशा पॉजिटिव से होगा, तो क्वालिटीज के पहले हमें पॉजिटिव वर्ड चाहिए, चाइल्ड लाइक। तो इवन जो हमारे फिलर्स, क्लोज टेस्ट के जो क्वेश्चंस हैं, देखो ये दूसरा पड़ाव है। अभी आज के सेशन में यहाँ पे जो बात हम कर रहे हैं और इसी पे बात खत्म भी करेंगे, अगली बात जो आगे की बातें अगले सेशन में करेंगे। यहाँ पे मैंने आज फोकस आपको how to remember word words इस वाले एस्पेक्ट पे किया कि भाई देखो मेथड्स बहुत सारे हैं अभी, वहां पे निमोनिक्स का मेथड है, there lot lots of methods, but हमने वो वाले मेथड्स की बात करी जिससे हमें नए शब्द याद भी रहें, अगर शब्द का नहीं पता है तब भी अंदाजा हम अच्छा खासा लगा सकें, वो मेथड से सीखें जिससे पेपर में फायदा हो। तो आपको एहसास करा दिया कि IDIOMS PHRASES को छोड़ करके बाकी हर तरह के क्वेश्चन टाइप में ये पर्टिकुलर मेथड बहुत कारगर होता है। Once you have done with all the you know important root words जो हाई फ्रीक्वेंसी जिनकी मैंने बात करी, और साथ ही साथ जो हमारे लोग थोड़े और अच्छे लेवल के एग्जाम्स जिनकी डिफिकल्टी लेवल थोड़ी हाई होती है, चाहे आप I B P S, S B I के पेपर को टारगेट कर रहे हो, आप मैनेजमेंट के पेपर्स को टारगेट कर रहे हो, you are writing CAT, JAT, I F T, GMAT, so in those kinds of examination जो क्वेश्चंस आते हैं वो बहुत बार कंफ्यूजिंग वर्ड्स बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और ये जो मेथड ग्रुप मेथड, खासतौर से होमोफोन्स और पैरोनीम्स का, ये आपको कंफ्यूजिंग वर्ड्स जिनमें आप कंफ्यूज होंगे ही होंगे अगर आपको क्लैरिटी नहीं है, उन पर सवाल पूछे जाते हैं। तो अब जैसे पैरोनीम में आप देखोगे ना कि बहुत बारी वो शब्द जहां से पैदा हुआ तो आपको पता ही है कि यार चाइल्ड से बना हुआ है, वुमन से बना हुआ है, डिस्क्रिमिनेट से बना हुआ है, इंडस्ट्री से बना हुआ है, लग्जरी से बना हुआ है, लग्जूरियस और लग्जूरियंट, लेकिन फर्क नहीं पता। How will you choose the correct word then? तो ये मेथड बहुत आगे मैं आपको बताऊंगा भी कि इनके ऊपर कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस यूट्यूब सेशन में। If you have been my student you do know, classes में क्वेश्चंस हम करते हैं ये सारे।
तो आज हमने इसके ऊपर बात करी। तो ये दोनों मेथड आपके वोकैब को भी बहुत मल्टीप्लाई करेंगे और इन एग्जाम्स में अगर चार से पांच हजार की वोकैब स्ट्रेंथ है तो आपका काम आसानी से चल जाता है। You are not going to write GRE, graduate record examination, जो आ, बाहर का एग्जाम है, वो वोकैब इंटेंसिव एग्जाम माना जाता है और वहां अच्छे लेवल की वोकैब पूछी जाती है और स्ट्रेंथ उम्मीद करी जाती है छह सात हजार का अच्छा वोकैब स्ट्रेंथ हो। इन सरकारी नौकरियों के एग्जाम्स में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में four to five thousand words are more than sufficient. और अगेन उनको ये नहीं कि चार पांच हजार वर्ड बैठ के रटो गया, कर तो लिए इतने सारे शब्द। अभी अगले सेशन में जो ये रूट वर्ड की ही सीरीज अभी चलेगी, आ, ये तो आज आपका जस्ट एक इंट्रोडक्शन था how to remember words के ऊपर। इसको मैं फिर फर्दर जब आगे अगले सेशन में लेके जाऊंगा तो कुछ इंपॉर्टेंट रूट वर्ड्स आप देखेंगे जहां पे एक ही रूट से आपके पास सौ, सवा सौ, डेढ़ डेढ़ सौ के करीब शब्द आ जाते हैं एक ही रूट वर्ड से। और वो जब मैं इतने शब्द बोल रहा हूं तो मैं वहां ग्रामेटिकल प्रोफाइल को भी इनकॉर्पोरेट कर रहा हूं। जैसे अभी बात की ना कंप्लाई, कंप्लायंस एंड कंप्लाइंट, तो ऐसे देखोगे तो तीन वर्ड है ना, तो वर्ड तो हो गए ना तीन वो। अब कहीं देखोगे तो आपका तो काम बन गया ना, आप पहचान लोगे कि शब्द कहां से आया हुआ है। आपको पता है कि अच्छा इल्यूजन, इल्यूड, इल्यूजिव शब्द एक ही है। इल्यूड है वर्ब, किसी को भ्रमित करना, इल्यूजिव एडवर्टीजमेंट भ्रामक विज्ञापन वो एडजेक्टिव है, और इल्यूजन भ्रम है, और इल्यूजुअली भ्रामक तरीके से कुछ कर रहे वो एडवर्ब हो गया। तो जिस मासूम दिल दिमाग को अभी तक ये शब्द अलग अलग लग रहे थे तो उसके लिए तो वो चार शब्द है ना, उस लिहाज से देखोगे तो बहुत सारे शब्द आपको सीखने को मिलते हैं। एक एक रूट वर्ड से we have बीस, पच्चीस, तीस, तीस वर्ड्स, और फिर उनकी ग्रामेटिकल प्रोफाइल, उनका नाउन फॉर्म, उनका adjective form, verb form, adverb form लोगे तो एक मल्टीप्लायर इफेक्ट आता है वोकैब के अंदर। तो अभी जो सुनने में आपको लग रहा है कि अच्छा चार पांच हजार, ये चार पांच हजार बहुत ईजिली आप कर सकते हैं। तो वोकैब और कॉम्प्रिहेंशन बहुत ही लॉजिकल है, ग्रामर बिल्कुल लॉजिकल है। ग्रामर को भी रटना बंद करिए, समझने पे फोकस करिए उसके डायनामिक्स को। और again English is not just about mugging up grammar rules. और आपको पता है कि पेपर में एक मेजर चंक अब वोकैबुलरी और कॉम्प्रिहेंशन की अंडरस्टैंडिंग का है। बैंक के पेपर्स में, मैनेजमेंट के पेपर्स में पहले से था, एसएससी के पेपर में अब आ चुका है। कितना वेटेज है आपके कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन टाइप्स का, reading comprehension, fillers, cloze test, parajumbles आप बेहतर जानते हैं 45 क्वेश्चंस में। तो वोकैब और कॉम्प्रिहेंशन जब इन दोनों पे कमांड होगी तभी आप मेरिट में ऊपर आते हो, चाहे आप किसी भी एग्जाम की बात करो। और इनमें बेहतर होने के लिए ग्रामर पे कमांड बड़ी जरूरी है, क्योंकि वो बेस है। अब आपको पता ही नहीं चल रहा what is noun, what is adjective, what is verb, सब कुछ पढ़, पढ़ने और रटने के बाद तो रटोगे तो नहीं पता लगेगा। अगर समझ के पढ़ी आपने ग्रामर तब एक एडेड एडवांटेज आपको वोकैब और कॉम्प्रिहेंशन में मिलता है। और ये बात समझनी हमें कि all these three areas are interdependent, it's not isolated. Nobody can say that I have a decent command over grammar but my vocab is weak, or my vocab is good but I am not that good in grammar. आपको या तो इंग्लिश आती है या नहीं आती है, एज सिंपल एज that.
और किसी भी भाषा के लिए ये दो बेसिक पिलर्स हैं। हर भाषा में शब्द होंगे, वोकैबुलरी होगी, शब्दकोश होगा उसका, और शब्दों को कैसे अरेंज करना है ये उस भाषा का व्याकरण सिखाएगा। तो ये दोनों पिलर्स पे जब आपकी कमांड है ना, देन आपकी कॉम्प्रिहेंशन यानी understanding of that language will be good. तो कभी भी इनको आइसोलेट करके मत देखिए, इनको साथ साथ ही हमें बेहतर करना है। और इस पर्टिकुलर चैनल पे in the coming days you will get lots of videos based on vocabulary, grammar and comprehension, जो आपके बेसिक डायनामिक्स को कि क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, वो हमारे क्या क्या कमियां हैं, क्या फ्लॉज हैं, कैसे उनको करेक्ट करें और कैसे जो पेपर की रिक्वायरमेंट है उसके साथ अपनी पढ़ाई लिखाई को अलाइन करें, वो सब आप यहाँ पे सीखेंगे। So that's all for this session. Thank you very much for your time. Let's catch up in the next session. और वहां पे we will build after this, right? जो रूट वर्ड है उनको थोड़ा और एक्सप्लोर करेंगे, रूट वर्ड्स के फीचर्स को जानेंगे और समझेंगे, और जो मैंने कहा कि एक रूट से आपके पास बहुत सारे शब्द आते हैं वो आप खुद एक्सपीरियंस करेंगे। शायद उस क्लास के खत्म होने के बाद 500 वर्ड आप खुद दिमाग में रख के जाएंगे बिना रटे हुए। तो रटना नहीं है, अब समझना है। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।